सारी दुनिया है लॉकडाउन में, कोरोना है सबका रोना। डरने वाली बात नहीं है, सावधानी हमको रखनी है। एक मीटर की दूरी से ही बात है हम सबको करनी है। बच्चों आओ पढ़ो सभी, कोरोना से डरो नहीं। बच्चों आओ पढ़ो सभी, कोरोना से डरो नहीं। पढ़ना लिखना है सबको, आगे बढ़ना है सबको।
नमस्कार बच्चों, मैं डॉक्टर श्वेता श्रीवास्तव, प्रवक्ता राजकीय बालिका इंटर कॉलेज इंदिरा नगर लखनऊ से हूँ। कक्षा 12 की रसायन विज्ञान की इस कक्षा में आपका स्वागत करती हूँ। बच्चों, हम पढ़ रहे हैं ठोस अवस्था और आज हम इसके तीसरे भाग का अध्ययन करेंगे। तो आइए पहले हम देख लें कि हम इसमें किन प्रमुख बिंदुओं पे चर्चा करेंगे। हम पढ़ेंगे संकुलन क्षमता क्या होती है, एससीपी या सीसीपी में संकुलन क्षमता कितनी होती है, इसकी गणना कैसे करते हैं, काय केंद्रित एकक कोष्ठिका में संकुलन क्षमता के बारे में हम थोड़ा जानकारी करेंगे और आद्य एकक कोष्ठिका में संकुलन क्षमता के बारे में जानेंगे। और अंत में हम देखेंगे कि एकक कोष्ठिका के घनत्व की गणना कैसे की जाती है। बच्चों, पिछले भाग में हमने आपको बताया था कि क्रिस्टल तंत्र कितने प्रकार के होते हैं और हमने आपसे बात की थी कि जो यूनिट सेल होती है उसमें अवयवी कणों की संख्या कितनी होती है, उसकी गणना कैसे करते हैं। और बाद में हमने देखा था कि क्लोज पैक्ड स्ट्रक्चर क्या होते हैं, निविड़ संकुलित संरचनाएं कैसे बनती हैं, एक विमी, द्विविमी और त्रिविमीय संरचनाएं हमने देखी थी। तो आपको ये ध्यान होगा कि उन त्रिविमीय संरचनाओं में चाहे अवयवी कण, ठोस के अवयवी कण कितने भी पास-पास क्यों ना हो, उनके बीच में कुछ न कुछ रिक्त स्थान रह ही जाता है। आपको ध्यान होगा हमने चतुष्फलकीय रिक्तियां और अष्टफलकीय रिक्तियां आपको दिखाई थी। तो उतनी क्लोज पैकिंग के बावजूद यूनिट सेल में अवयवी कणों के बीच में कुछ न कुछ स्थान रिक्त रह जाता है। तो ये जो अवयवी कणों के बीच में रिक्त स्थान रह जाता है और अवयवी कण सेल में कितना आयतन घेरते हैं, इसके बारे में अगर हमें जानकारी करनी हो तो हम बात करते हैं संकुलन क्षमता की। संकुलन क्षमता क्या होती है? संकुलन क्षमता का अर्थ है कि इकाई कोष्ठिका में यानी यूनिट सेल में कणों ने कितना आयतन घेरा है उसका प्रतिशत। ठीक, तो संकुलन क्षमता का अगर हम सूत्र जानना चाहें तो वो होगा एकक कोष्ठिका में कणों द्वारा घेरा गया आयतन बटे एकक कोष्ठिका का कुल आयतन गुणे सौ। जैसे हम प्रतिशत निकालते हैं सामान्य रूप से, वैसे ही एक कोष्ठिका में कणों ने, अवयवी कणों ने कितना स्थान घेरा है उसकी हम जानकारी कर लेंगे। फिर हम जानकारी करेंगे कि उस कोष्ठिका का, पूरी कोष्ठिका का आयतन कितना है और फिर हम उसका प्रतिशत निकालेंगे तो उस स्ट्रक्चर, उस विशिष्ट संरचना की संकुलन क्षमता हमें ज्ञात हो जाएगी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं फलक केंद्रित कोष्ठिका में। बच्चों, आप जानते हैं फलक केंद्रित कोष्ठिका क्या होती है, जिसमें अवयवी कण कोनों के अतिरिक्त प्रत्येक फलक पे भी पाए जाते हैं। तो फलक केंद्रित कोष्ठिका में ये देखिए, यहाँ पे आपको ये दिखाई गई है फलक केंद्रित कोष्ठिका एक। इसमें आ, हमने केवल एक फलक ही आपको दिखाया है। इस फलक को अगर हम सामने से देखें तो हमें इस प्रकार का स्ट्रक्चर दिखाई देगा, जिसमें कि कोनों पे भी कण है और एक कण जो है फलक के केंद्र में, ये एक फलक की संरचना है जिसके कि केंद्र में ये कण यहाँ पे पाया जा रहा है। अब अगर इस फलक की हम बात करें और इस फलक के इन कणों को मिलाते हुए ये जो त्रिभुज है ए बी सी, इसकी बात करें, ये समकोण त्रिभुज है जिसमें कि विकर्ण है आपका ए सी और दो भुजाएं हैं आपकी ए बी और बी सी। ठीक, अब ये जो हम संरचना लिया लिया है हमने, ये आपकी घनीय संरचना है। तो घनीय संरचना की जब हम बात करते हैं तो भुजा की नाप अगर इसकी ए है तो इसकी भी ए हो जाएगी, और विकर्ण जो हम ले रहे हैं उसको अगर हम मान ले रहे हैं यहाँ पे बी, ठीक, यानी विकर्ण की लंबाई है बी। तो अब अगर हम ये त्रिभुज देखें, त्रिभुज ए बी सी, तो इसमें ए सी स्क्वायर यानी विकर्ण का जो स्क्वायर है वो किसके बराबर होगा, ए बी स्क्वायर यानी एक भुजा का square plus B C square यानी दूसरी भुजा का स्क्वायर। ये समकोण त्रिभुज की विशेषता होती है, आप जानते हैं। अब इसमें अगर हम वैल्यूज रखें तो ये किसके बराबर आएंगी, यानी कि जो बी स्क्वायर है वो किसके बराबर होगा, इन दोनों भुजाओं के स्क्वायर के योग के बराबर। इसको दूसरे शब्दों में हम इस तरह से लिख सकते हैं, बी स्क्वायर बराबर टू ए स्क्वायर, इनका योग। अब यहाँ से अगर हम बी का मान निकालें तो कितना आएगा, बी बराबर अंडर रूट टू ए, ठीक। यानी जो ये विकर्ण है इसका हमने भुजाओं के उसमें रेफरेंस में अगर मान निकाला तो अंडर रूट टू ए ये हो जाएगा। अब अगर हम फलक केंद्रित कोष्ठिका को एक बार फिर से देखें बच्चों, तो जो ये विकर्ण आपको दिख रहा है ए सी, जिसकी हमने लंबाई ली है बी, इसको अगर आप ध्यान से देखिए तो इसमें जो ये कोने का अवयवी कण है इसकी त्रिज्या कितनी है, आर. इसमें एक त्रिज्या समाहित है। ये वाला जो कण है इसकी भी एक त्रिज्या आर, ठीक। और ये जो बीच वाला कण है इसका पूरा व्यास यानी कि ये दूरी कितनी हो गई, टू are, ठीक। अब आप देखिए ए सी का अगर हम नाप करना चाहें तो कुल कितना आएगा, आर टू आर आर, यानी कि फोर are. तो अगर हम दूसरे शब्दों में लिखें तो सी बराबर, इस चित्र द्वारा हमें पता लग रहा है वो किसके बराबर है, फोर are के, सॉरी बी बराबर फोर are के है। अब यहाँ से हमने देखा कि बी बराबर अंडर रूट टू ए है। अब अगर इन दोनों को हम बराबर करें तो क्या आएगा, अंडर रूट टू ए बराबर फोर are, यानी कि ए बराबर four upon under root two R, और ए की वैल्यू आ जाएगी आपकी two under root two R, ठीक। यहाँ से हमें ए की वैल्यू प्राप्त हुई two under root two R. अब हम संकुलन क्षमता की गणना करें फलक केंद्रित कोष्ठिका में, तो संकुलन क्षमता क्या होगी, हमें ये पता करना होगा कि अवयवी कणों ने कितना स्थान घेरा है। सबसे पहले इस सूत्र में हमें ये जानना है। तो आप बच्चों ये जानते हैं कि फलक केंद्रित जो कोष्ठिका होती है उसमें अवयवी कण कितने होते हैं, चार होते हैं। यहाँ पे जो हम बात कर रहे हैं वो एक क्यूबिक स्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं, यानी सीसीपी पैकिंग इसमें कैसी होगी, सीसीपी की बात कर रहे हैं, तो उसमें अवयवी कण हैं आपके चार। अब इस सूत्र में अगर हम कणों द्वारा घेरे गए आयतन को रखना चाहें तो एक गोले का आयतन कितना होता है, चार बटे तीन पाई आर क्यूब, आप ये जानते हैं। तो संकुलन क्षमता बराबर हो जाएगा चार बटे तीन पाई आर क्यूब, ये हो गया आपके एक गोले का आयतन। और कण हमने बताया आपको यहाँ पे फलक केंद्रित कोष्ठिका में कितने कण होते हैं, चार कण। तो कुल आयतन कितना हो गया, चार गुणे चार बटे तीन पाई आर क्यूब. अब यहाँ से अगर हम ये देखें कि इस कोष्ठिका का पूरा आयतन कितना होगा, तो आप जानते हैं घन का आयतन होता है भुजा का क्यूब, यानी ए क्यूब हो जाएगा।
ए क्यूब और ए का मान अगर हम यहाँ से रखें तो ये कितना आएगा? Two under root two R का होल क्यूब गुणे सौ, जैसा कि सूत्र में बताया गया है। तो ये मान आपका जो आएगा इसका, वो हो जाएगी आपकी फलक केंद्रित कोष्ठिका की संकुलन क्षमता। इसकी हम गणना कर लेते हैं। गुणे सौ, ठीक। अब इसको जब हम सरल करते हैं, पाई का मान अगर हम तीन दशमलव एक चार रखते हैं, आर क्यूब आर क्यूब यहाँ से कैंसिल हो जाएगा, तो इसकी गणना में आती है संकुलन क्षमता चौहत्तर प्रतिशत। यानी कि क्यूबिक क्लोज पैकिंग सीसीपी में संकुलन क्षमता होती है आपकी चौहत्तर प्रतिशत। अब इसके बाद हम बात करें अगले संरचना की। इसके बाद हम देखते हैं काय केंद्रित कोष्ठिका। बच्चों, आप जानते हैं काय केंद्रित कोष्ठिका का अर्थ है कोनों पे अवयवी कणों के अतिरिक्त यूनिट सेल के सेंटर में भी एक कण होगा। तो आइए हम ये देखते हैं। यहाँ पे ये देखिए, ये आपको एक काय केंद्रित कोष्ठिका दिखाई गई है और ये भी एक घनीय कोष्ठिका है। अब अगर इसमें ध्यान दीजिए बच्चों, इस नीचे वाले फलक पे जो ई एफ सी डी ये फलक है, अगर हम केवल इसकी बात करें तो इसमें ये भुजा ई एफ जो है वो आपकी ए है, एफ डी भी आपकी ए है, और ये जो विकर्ण दिखाई दे रहा है ये, ये है आपका फलक का विकर्ण। तो अगर हम त्रिभुज ई एफ डी में देखें तो जो फलक का विकर्ण है, जैसे अभी हमने आपको पीछे बताया था कि बी स्क्वायर बराबर हो जाएगा A square plus A square यानी टू ए स्क्वायर के, और बी का मान हमारा कितना आएगा अंडर रूट टू ए, ठीक है, इस बी का मान आ जाएगा अंडर रूट टू ए। अब अगर हम इस त्रिभुज की बात करें, त्रिभुज ए एफ डी, जो कि आपका है एक समकोण त्रिभुज यानी त्रिभुज ए एफ डी, इसकी अगर हम बात करें तो ये भी एक समकोण त्रिभुज है जिसमें कि एफ डी और ए डी ये दो भुजाएँ समकोण पे हैं और ए एफ जो है वो आपका विकर्ण है। पर बच्चों अगर आप ध्यान से देखिए तो ये जो ए एफ विकर्ण है ये पूरी यूनिट सेल का विकर्ण है, जिसे हम बोलते हैं काय विकर्ण या बॉडी डायगोनल। तो अब अगर हम त्रिभुज ए एफ डी में देखें तो ए एफ स्क्वायर बराबर F D square plus A D square होगा।
यानी कि अगर हम विकर्ण को मान लें सी, तो ये किसके बराबर होगा? A square plus B square, और बी स्क्वायर हम जानते हैं यहाँ से कितना है, टू ए स्क्वायर, यानी इसे हम क्या लिख सकते हैं, A square plus two A square बराबर थ्री ए स्क्वायर, यानी सी स्क्वायर बराबर थ्री ए स्क्वायर। अब अगर यहाँ से हम सी का मान निकालें तो सी का मान कितना हो जाएगा, सी बराबर अंडर रूट थ्री ए। ये सी क्या है? ये सी है आपका काय विकर्ण या बॉडी डायगोनल। अब बच्चों अगर इस चित्र को आप फिर ध्यान से देखिए तो जो इसमें ये अवयवी कण हैं इनकी व्यवस्था से आपको समझ में आएगा कि ये सी की लंबाई वास्तव में आर और यहाँ से यहाँ तक ये टू are और ये एक और आर, यानी कि फोर are, जैसा अभी हमने आपको बताया फोर are के बराबर है। तो चित्र द्वारा अगर हम सी देखें तो सी बराबर है आपका फोर are, ठीक। अब ये भी सी आपका अंडर रूट थ्री ए है और ये फोर are है, इसको हम इक्वेट कर सकते हैं, यानी कि अंडर रूट थ्री ए बराबर फोर are. यहाँ से अगर हम ए का मान निकालना चाहें तो कितना हो जाएगा, four by under root three R, A बराबर four by under root three R, ठीक। ये हो गई हमारी ए की वैल्यू। अब बी सी सी में यानी काय केंद्रित कोष्ठिका में आप जानते हैं कणों की संख्या कितनी होती है, दो, यानी कि कणों इसमें कितने कण होंगे, दो कण होंगे। अब अगर हम इसकी संकुलन क्षमता की गणना करना चाहें तो संकुलन क्षमता बराबर हो जाएगा four by three pi R cube, जो कि एक कण का आयतन होता है, तो इसको हम गुणा करेंगे दो से। और कोष्ठिका का आयतन कितना होगा, ए क्यूब होगा। ए की वैल्यू यहाँ से अगर हम रखेंगे तो वो कितनी आएगी, four by under root three का अंडर रूट थ्री आर का होल क्यूब गुणे सौ, ठीक। ये हमने ऊपर क्या लिया है, एक कण का आयतन, और चूंकि दो कण हैं तो दो से गुणा किया, नीचे हमने पूरी कोष्ठिका का आयतन लिया है। अब अगर इसको हम सरल करते हैं तो ये आएगा आपका eight by three pi R cube ठीक, जब हम इसको सरल करते हैं तो हम ये देखते हैं R cube R cube cancel हो जाता है। यहाँ पे हम पहले सौ से गुणा करेंगे क्योंकि हमें प्रतिशत निकालना है। इसकी गणना करेंगे हम तो हमें प्राप्त होगा अड़सठ प्रतिशत। ठीक, इसका मतलब क्या हुआ कि काय केंद्रित जो कोष्ठिका है उसकी संकुलन क्षमता होती है अड़सठ प्रतिशत। इसके बाद हम बात करते हैं आद्य एकक कोष्ठिका की, जो सिंपल आपकी यूनिट सेल होती है। इसमें बच्चों आप जानते हैं केवल कणों कणों की व्यवस्था केवल कोनों पे होती है। तो अगर हम देखें तो जो ये कण है एक विमा में, यहाँ पे इसको हम इस प्रकार दिखा सकते हैं, इस प्रकार से व्यवस्थित होते हैं, यानी आर और आर। तो अगर एक विमा हम देखें तो ए बराबर हमारा कितना आ जाएगा, ए बराबर हमारा आ जाएगा टू आर, ए बराबर टू आर. अब घनीय कोष्ठिका का आयतन बच्चों आप जानते हैं वो कितना होगा, विमा का क्यूब। सरल घनीय जो एकक कोष्ठिका होती है उसमें कणों की संख्या कितनी होती है, उसमें होती है कणों की संख्या वही आठों कोनों पे एक बटे आठ परमाणु, तो कणों की संख्या उसमें हो जाएगी एक। अब हम संकुलन क्षमता का जो हमारा सूत्र है, एक कणों द्वारा कुल घेरा गया आयतन बटे कोष्ठिका का कुल आयतन गुणे सौ। तो कणों ने कितना आयतन घेरा है, four by three pi R cube, और यहाँ एक ही कण है, और कोष्ठिका का आयतन कितना हो जाएगा, यहाँ से हमने लिया ए बराबर टू आर, ए क्यूब, ये कैंसिल हो जाएगा आपका, और पाई का मान रखते हैं तो हमारा ये आता है लगभग बावन दशमलव चार प्रतिशत। इसका मतलब हुआ कि जो आद्य एकक कोष्ठिका होती है उसमें संकुलन क्षमता होती है बावन दशमलव चार प्रतिशत। अब अगर हम तीनों की तुलना करें तो आपने देखा कि जो हमने बताया आपको फेस सेंटर्ड अरेंजमेंट जो होता है उसमें चौहत्तर प्रतिशत है, बॉडी सेंटर्ड में अड़सठ प्रतिशत है और इसमें आपका बावन दशमलव चार प्रतिशत है। यानी सबसे अधिक संकुलन क्षमता किसकी हुई, फेस सेंटर्ड एकक कोष्ठिका की हुई, जिसमें कि आपका सीसीपी अरेंजमेंट पाया जाता है।
अब इसके द्वारा हम देखते हैं यूनिट सेल के घनत्व की गणना हम कैसे कर सकते हैं। बच्चों, अगर हम घनीय क्रिस्टल की बात करें तो यूनिट सेल का आयतन कितना हो जाएगा? ए क्यूब हो जाएगा, ए उसकी विमा है। यूनिट सेल का द्रव्यमान कितना होगा? एक कण जो होगा उसका जो द्रव्यमान है गुणे उस यूनिट में कितने कण हैं उनकी संख्या, यानी कि यूनिट सेल में परमाणुओं की संख्या जिसे हम Z से दिखाएं और परमाणु द्रव्यमान m। अब m तो एक कण का द्रव्यमान हम बात कर रहे हैं। अगर मोलर मास आपका कैपिटल M जिसे हम उससे डिनोट करें तो m की वैल्यू कितनी हो जाएगी? M अपॉन एन ए, जहाँ Na क्या है? आवागाद्रो संख्या है। अब अगर हम यूनिट सेल के घनत्व की गणना करें तो घनत्व का सूत्र आप जानते हैं द्रव्यमान बटे आयतन, तो यहाँ यूनिट सेल का द्रव्यमान बटे यूनिट सेल का आयतन। अब यूनिट सेल का द्रव्यमान कितना होगा? Z into M, M एक कण है और एक कण का द्रव्यमान है और Z कणों की संख्या है, और आयतन कितना होगा? ए क्यूब। अब अगर हम इस m की जगह वैल्यू रखें मोलर मास बटे आवागाद्रो संख्या ए क्यूब, तो हमें पता लगेगा कि घनत्व का हमें ये सूत्र प्राप्त होगा D is equals to Z into M upon A cube into N A, जहाँ पे Z कणों की संख्या, M उस तत्व का मोलर मास है, ए क्यूब कोष्ठिका का आयतन, एन ए आवागाद्रो संख्या और D घनत्व है। आइए इस पे हम उदाहरण प्रश्न लेते हैं। सिल्वर सीसीपी जालक बनाता है। एक्स किरण विवर्तन अध्ययन द्वारा पता चलता है कि इसकी एकक कोष्ठिका के कोर की लंबाई 408.6 पीएम है। सिल्वर के घनत्व की गणना कीजिए। और यहाँ इन्होंने परमाणविक द्रव्यमान दिया है 107.9 यूनिट। अब बच्चों आप जानते हैं सीसीपी में प्रति एकक कोष्ठिका कणों की संख्या कितनी होती है? Z, उसे हम किससे दिखाएंगे? Z से, और वो कितनी होती है? 4 होती है। अब यहाँ पे ये दे रहे हैं मोलर द्रव्यमान। इस सूत्र में जो अभी हमने आपको पीछे सूत्र बताया था वही Z into M upon A cube N A, इसमें अगर हम वैल्यूज़ रखते हैं तो Z बराबर हो गया आपका 4 इंटू M है आपका 107.9 into ten to the power minus three K G per mole.
और नीचे हम क्या करेंगे, ए क्यूब, ए का मान यहाँ पे आपको ये दिया गया है 408.6 इंटू पीएम। यहाँ पे जो बच्चों था ये पिकोमीटर को यहाँ पे हमने मीटर में कन्वर्ट किया है, तो ये हो जाएगा 408.6 into ten to the power minus twelve इसका क्यूब। और एन ए आपको पता है 6.022 into ten to the power twenty three. ठीक, जब हम इसकी गणना करेंगे, इसको जब हम गणना करके प्राप्त करते हैं तो हमारा आता है one ten point five gram centimetre cube, gram per centimetre cube. इसका मतलब हुआ कि सिल्वर का घनत्व 10.5 ग्राम प्रति क्यूबिक सेंटीमीटर होता है। एक उदाहरण हम और लेते हैं। एक्स किरण विवर्तन द्वारा पता चला कि तांबा 3.608 into ten to the power minus eight centimetre कोष्ठिका कोर के साथ एफसीसी एकक कोष्ठिका के रूप में क्रिस्टलीकृत होता है। एक दूसरे प्रयोग में तांबे का घनत्व 8.92 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब ज्ञात किया गया। तांबे का परमाणविक द्रव्यमान ज्ञात कीजिए। अब एफसीसी जालक है, प्रति एकक कोष्ठिका परमाणुओं की संख्या आपको पता है बच्चों कितनी होगी, यहाँ पे 4 होगी। ठीक, अब जो हमें सूत्र घनत्व का प्राप्त था उससे हम ये जान सकते हैं कि परमाणु, अगर हमें परमाणविक द्रव्यमान ज्ञात करना है तो उसके लिए हमें इन राशियों की आवश्यकता होगी: घनत्व, आवागाद्रो संख्या, एक कोर यानी एक विमा का मान एक अक्षीय दूरी का, और जेड परमाणुओं की संख्या। तो यहाँ पे डी कितना है, घनत्व दिया है इन्होंने, हम वैल्यूज रखेंगे 8.92 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। एन ए आपको पता है बच्चों 6.022 into ten to the power twenty three. A cube, A क्या है, कोष्ठिका के एक, एक कोर की लंबाई, और वो कितनी बता रहे हैं यहाँ पे three point three point six zero eight into ten to the power minus eight, इसका हम करेंगे होल क्यूब। क्यों? क्योंकि हमें यहाँ पे आयतन निकालना है।
बटे हमें करना है चार, क्योंकि Z यहाँ पे दिया है, कणों की संख्या है जो कि आपकी चार है। जब हम इसकी गणना करते हैं तो हमें ये प्राप्त होता है तिरसठ दशमलव एक यूनिट। इसका मतलब क्या हुआ कि तांबे का मोलर मास आपका हो जाएगा तिरसठ दशमलव एक यूनिट। ये बच्चों आपके लिए गृह कार्य है। पहला प्रश्न है, किस प्रकार की कोष्ठिका में संकुलन क्षमता सर्वाधिक होती है? सरल घनीय एकक कोष्ठिका, काय केंद्रित एकक कोष्ठिका, फलक केंद्रित एकक कोष्ठिका। तो बच्चों आज जो हमने चर्चा की है वो इसी के विषय में किया है कि संकुलन क्षमता किस प्रकार की व्यवस्था में कितनी होती है। तो ये प्रश्न आपको गृह कार्य में करना है। दूसरा प्रश्न है, नियोबियम काय केंद्रित कोष्ठकीय संरचना में क्रिस्टलीकृत होता है। यदि इसका घनत्व 8.55 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब हो तो इसके परमाणविक द्रव्यमान 93 यूनिट का प्रयोग करके परमाणु त्रिज्या की गणना कीजिए। तो ये प्रश्न भी आपका जो हमने आपको घनत्व का सूत्र बताया उसी पे आधारित है, जिसमें कि आपको घनत्व दिया है, द्रव्यमान दिया है और, और उसमें क्रिस्टल का स्ट्रक्चर दिया है कि काय केंद्रित कोष्ठिका है, परमाणु त्रिज्या की आपको गणना करनी है। तो बच्चों आज हमने क्या-क्या सीखा कि संकुलन क्षमता क्या होती है, आद्य कोष्ठिका हो, प्रिमिटिव सिंपल यूनिट सेल हो, फेस सेंटर्ड सेल हो या बॉडी सेंटर्ड सेल हो, उसमें आपका आ, संकुलन क्षमता की गणना कैसे की जाती है ये हमने देखा। और हमने देखा कि यूनिट सेल के घनत्व की गणना हम कैसे करते हैं और इसके आंकिक प्रश्न हमने देखे। अगले जो ठोस अवस्था के अगले भाग में हम पढ़ेंगे कि ठोसों में कौन-कौन सी अपूर्णताएं होती हैं, ठोसों के विद्युतीय गुण और चुंबकीय गुण क्या होते हैं। ये बच्चों दीक्षा ऐप है जिसके बारे में आपको बताया गया है कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय भारत सरकार द्वारा इसे विकसित किया गया है, जिसे आप गूगल प्ले स्टोर से जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें जो भी पाठ आपको पढ़ाया जा रहा है इससे संबंधित कोई शंका है तो आप उसका समाधान वहाँ पे कर सकते हैं। इसके अलावा इस पाठ से संबंधित जो भी गतिविधियाँ हैं, कोई अभ्यास प्रश्न है, वो भी आप वहाँ से देख सकते हैं। इस जो ये वीडियो है आपका, इसको यूट्यूब चैनल पे भी आप उत्तर प्रदेश Madhyamik Shiksha Vibhag के यूट्यूब चैनल पे भी इसको देख सकते हैं, उस चैनल को सब्सक्राइब करके। तो अगले भाग में हम आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।